केंदर सरकार ने लोग सबा चोना तो पहला मास्टर स्ट्रोक मारा है, कल शाम नू नागरिता सोध कानून यानके CAA 2019 पूरे देश ते वेच लगू कर देता है, केंदर सरकार ने चार सालना बाद इना नेमा नू नोटिफाई कीता है, हालांके चार साल पहला ही विवादित कानून पास हो चुक्या सी, पर एक्ट दे नेम कल नोटिफाई कीते गएने, इस कानून दे अमल विच और नाल पाकिस्तान, बंगलादेश ते अफगानिस्तान तो आए गैर मुसलिम प्रवासियां, हिंदू, सिख, जैनी, बोधी, पार और एलाक्यां दे वेच, जिथे जिथे CAA विरुद्धी वड्डे पर दर्शन होए सान, उत्थे सुरक्यावद आदती गई है, असाम दे विच वी सुरक्यावद आदती गई है, विरुद्धी ते राने थे सडकां ते उत्रन दा ऐलान कार दतै, ग्रैम अंत्राले दे अंलाइन मोड देविच ही दाखल कीतियां जान कियां जिसले एक वेब पोर्टल मोहिया करवाया गया हैं। ग्रह मंतरा ले दे बुलारे ने दस्या के पार्ती नाग रिखता दी मंग करनवाले गयर मुस्लिम परवासियां तो कोई दस्तावेज नहीं मंगया जावेगा। देश दे वेच लागू कर दता गया है। कॉंग्रस ने दावा किता है के नागरिकता सोध एक्ट दे नेम नोटिफाई करन दी टाइमिंग स्पष्ट रूप दे वेच खास करके पच्छमी बंगाल ते असाम दे वेच आउधियां लोगसबा चोणा दे तरू भी करन दी कोशिश है। कॉंग्रस ने जनरल सकतर केसी वेणु गोपाल ने किहा है के चार सालांदी दे री क्यों। था दिए अन्यक्यक्न दे पास्ट परालमें फिर यह का थी लएच बड़ कर सालांदी यह प्र्यूप था रिख निए लेह फिर लएग उन्यक्न दे जान का दिए निए लिए उटनर इस एट ओन दूटर दे दार वह यह व्राव था यह लूमीज। इसे तरह कॉंग्रेस लीडर दिगविजे सिंग ने भी स्वाल चुके ने पहली बात तो यह है इतना विलम क्यों किया अगर विलम किया तो चुनाओं के बात क्या दिक्कत थी उनका एक मातर उद्देश होता है हर मुद्दे को हिंदू मुसल्मान में मातर है बात यह है बात यह है समिधान में हर व्यक्ति को अपने धर्म को पालन करने का दिकार है इसलिए अगर किसी कानून में धर्म के अधार पर यह तह करे जाए किया जाएगा कि कौन नागरिक बन सकता है कौन नहीं बन सकता है मेरे मत में यह भारती सम्विधान के खिलाफ है पंजाब दिवेच साब का उकमुख मंतरी ते कॉंग्रिस MLA सुक्षिंदर सिंग रंदावाने वी अजही प्रतिगर्या दिन्दय के हैं के पामे मोद्धी सरकार जो मर्जी कर लवे लोका ने अपना फैसला कर रखे है बहुत कुछ होगा और बीजेपी की गॉवर्मेंट डेस्परेट हुई है और ऐसे कई और अनॉस्मेंट होंगी जो गॉवर्मेंट कोर्ड ओफ कंडक्ट से पहले दो तीन दिन पहले ऐसी करती है तो इसके बारे में तो डर रहे हैं कि पदनी लोग क्या करेंगे और लोगों ने अपना मन बना लिया है ऐसे काम करने चाहिए जो लोग जात करेंगे किस पश्ट करदा है तुसी समझ सकते हो दस साल से मोधी जी सरकार चला रहे हैं अब लोग सभा चुनाव आने के मात्र कुछ दिन पहले C.E.A. को कानून के तोर पे लाया जाता है ये क्या दिखाता है ये दिखाता है के मोधी सरकार को पता है कि उन्होंने दस साल में कोई काम नहीं किया उन्हें पता है कि उनको चुनाव से पहले आज देश की जनता को कुछ कहने के लिए नहीं हम C.E.A. के कानून का पुरजोर विरोध करते हैं क्यूं? क्यूंकि आज इस देश का युवा बेरोजगार है आज इस देश में रहने वाले गरीब के पास घर नहीं है आज महंगाई का दर बढ़ रहा है तो मोदी जी और देशों के अल्प संखिकों को भारत लाकर और उनको नागरिकता देने के बजाए हमारे देश की उमाओं को नौकरी देना हमारे देश के आम परिवारों को भेंगाई से निजात दिलाए हमारे देश के गरीब परिवारों को घर दिलाए अपने उपर छट दिलाए ये तो मोदी जी ने दस साल से किया नहीं है अब वो कहने हैं के पडोसी देशों से अल्क संखे को भारत रिखे आई है क्यूं? क्यूंकि उन्हें अपना वोट बैंक बढ़ाना है क्यूंकि उन्हें लगता है के भारत के लोग तो वोट नहीं देंगी उन्हें AI MIM दे मुखी साउधीन ओवाईसी निके है के नागरेक्ता सोधक एक्ट वंडिया पॉणवाला ते गोंट से दे इस संकर्पते अधा आ रहत है के मुसलमाना नू दूसरे दर्जे दे नागरेक्ता ताक ही सीमित रख्या जाना चाहिंदा है समाजवाधी पार्टी दे मुखी एखलेश यादव ने के है के बीजेपी दी ते आनपट कौन दी खेट दा हसा है All India Muslim Personal Law Board दे मौलाना खलीद रशीद फरंगी महाली ने के है किसानू पता लगया के CAA नू लागू कारदता गया है उनना ने अपने पाई जारे दे सारे लोकानों शान्ती बनाय रखन दी अपील कीती From the press we have come to know that this notification has been issued and my appeal to all the community members is that we all should maintain peace and our legal committee will study the full notification and then only our point of view, any point of view can be or any statement can be issued दिली दे वेचर केड़े केड़े इलाकियां दे वेचर सुरख्यावदा आई गई है North East DCP जोई टिर्की ने दस्या हम लोग पहले से precaution लेके चल रहे थे और इसलिए हम लोग ये काम और किया कि जो हमारे जो potential trouble makers हैं और जो मेरे known criminals हैं उन लोग को हम लोग ने टागिंग किया है बहुत ही अच्छे तरह से और हमारे जो beat constables हैं सबको पता है कि उनकी क्या क्या जिम्मेदारी है मैंने पर्सली अपने beat constables से बात करके पूछा कि भई तुमारे पास कौन-कौन से टाग क्रिमिनल्स हैं कौन-कौन से आपके टाग ट्रबल मेकर्स हैं तो सभी ने टच बेस किया है सभी हमारी बात्चीश चल रही है और हम लोग social media पे भी नजर गड़ा के रखे हुए हैं कि social media पे कोई भी adverse या कोई अब्जेक्शनिल पोस्त आता है तो उस पर भी तुरंद कारवाई करेंगे फ्लाग मार्च मेरे जिले में पिछले दो दिन से चल रहा है और कल से हम लोग उसको थोड़ा सा और extensive फ्लाग मार्च कराएंगे और जो मेरे जो होट हैं मेरे जिले में about 43 hot spots में ने पहले से identify किया है कुछ मेरे थानों के लाके हैं जो जाज़ा संविदन शील है तो उनको हम लोग खास दिहान रखेंगे तो ड्रोन से भी हम लोग नज़र रख रहे हैं और I am very sure कि हम लोग ने इस बार जो पहले कदम उठा लिया जो पहले हमन स्ट्रीट दोनों चीज के लिए एक तोरी अशारंस करने के लिए दूसरा डेटारंस भी है कि जो बदमाशी करेगा उसको हम लोग नहीं बख्षेंगे उद्र पच्मी बंगाल दी मोख मंत्री ममता बेनर्जी ने लोकानू इस मुद्धे ते गुम्रा करंदा बीजेपी ते दोश लाया ममता बेनर्जी दी अगवाई वाली त्रेन मुल कॉंगरस दे वलनों शुरू तो ही CAA दा विरोध कीता जारे है पिशली यान लोकसबा चोणा ते पच्छमी बंगाल दीयां सेंबली चोणा दे वेच बीजेपी ने विवादित CAA नू अपने परमुख चोण वादे वजों उबार्या सी ग्रह मामलें अबारे मंतरा लेदी 2021 वाई दी सलानना रिपोर्ट मुताबिक तिन मुलक जड़े हैगिन अफगानिस्तान, बंगलादेश चते पाकिस्तान एथों दे गैर मुसलिम का टिगेंटी पाई चारा नाल समंदित कुल 1414 विदेशी नागरिकानू नागरिकता एक्ट 1905 तैतर जिस्ट्रेशन जा कुदर्ती तोर्ते पार्ती नागरिकता दित्ती गई है ते विरोधी ते ररदे वल्लों जिड़ा ये अल्जाम लाया जा रहा है टाइमिंग ते स्वाल चुके जा रहे हैं के CAA नू लोगसभा चोणा तो एन पहला लागू करके बीजेपी इसता सियासी फायदा चुकना चौन दी है ता इसते किंद्री ग्रह मंतरा ले दा जवा अब भी आया है के इंद्री ग्रह मंतरा लेने के हैं के चार साल पहला ही इस कानून लागू कार दिता जाना सी पर कोविड करके इसनू लेट कीता गया एदे वेच देरी हुई है इस कानून ले लागू हूं तो बार दिल्ली वीच रह रहे है पाकिस्तानी हिंदू शर्नार थी खोशने उना दे एक वीडियो भी सामने आया है के हुण उना नूवी पारती नागरिक किहा जावेगा मामतब एनरजी ने स्पष्ट किता है के जे सी एए पाख पाती होया ता इसना विरोध किता जाओगा